जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि फास्टेक ने लॉंच कर दी है अपना नया बैंड जिसका नाम है फास्टेक रिफ्लेक्स बीट आज हम इस वीडियो में कंपरेजन देखने वाले हैं आपके फास्टेक रिफ्लेक्स बीट का M.I.Band 3i से तो नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत एक बार फिर से एक ने कवाल धमाल बे मिसाल वीडियों में नाम है तो आप देख रहे हैं टेक्निकल पताब गठी यूट्यूब चैनल तो बिना किसे बिलम क्या ये करते हैं इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्स् अपीलिंग लुक के साथ आता है वहीं आपका M.I.Band 3i एक आपका जो आटडेटेड मॉडल आप कह सकते हैं लेकिन कुछ भी हो वह अच्छा आपको लगेगा इसमें आपको एक स्लीक डिजाइन देखने को मिल जाएगा और अगर दोनों के डिस्प्ले ले आउट की मैं ब मिल जाता है यानि आपको क्या क्या information शो करता है तो आपका M.I.Band 3i आई है उसमें कुछ आपको ज्यादा information दिख जाएगी जैसे आपको डे भी बदा आएगा उसके बाद सो करेगा वहीं दूसरी तरफ आपके fast track reflex beat में आपको date दिखाएगा time दिखाएगा प्लस आपका battery जो है कितना है battery वो दोना में दिखाएगा और fast track reflex beat में भी दिखाता है आपके जो features same same आपको मिलने वाले हैं वो क्या-क्या है तो अगर सबसे पहले में feature की बात करता हूं तो आपका हो गया step tracker दोनों में same है उसके बाद दोनों में मिलता है आपको calorie tracker हो गया आपका sleep monitoring आपका हो गया उसके बाद activity alarm आपका मिल जाएगा आपको sedimentary alarm देखने को मिल जाएगा activity tracker आपको दोनों में मिल जाएगे और फिर आप यह भी जाओन सकते हैं कि आपका क्या रहा है heart rate लेकिन यह सिर्फ आपको किस में मिलेगा यह आपको fast tech reflex beat में मिलेगा heart rate का sensor जो है आपको सिर्फ fast tech reflex beat में मिलता है में एक बार फिर से repeat करता हूँ आपके MI band 3i में नहीं मिलता है तो वो यह है कि आप calls हो गया रहा है दोनों से लेपाएंगे दोनों से आपको notification मिल जाएगा और MI band 3i में आप call को reject भी कर सकते हैं और फिर fast tech reflex beat में भी आप notification आपका वो आएगा आप calls ले सकते हैं अगर आपका band दोनों ही band यानि अगर आपने अलगल उसको connect किया है अपने किसी app से और app क्या तो आपको app मिलता ही है जैसे आपका fast tech reflex beat वाला app होगे आपको मिल जाएगा play store पे और आपके MI band का भी जो है आपको play store पे मिल जाएगा तो अगर आपने bluetooth के जरीए तो Bluetooth connectivity अगर आपने उसको connect किया है तो आपको जो है notification देखने को मिल जाएगे अब दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ कि आपको कौन साल लेना चाहिए कौन साब के लिए ज्यादा बैटर होगा तो सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ MI-Band 3i की तो वह एक buzzer segment में आने वाला काफी अच्छा आपको band देखने को मिलेगा जिसमें आपको sleek पतला design मिलेगा और यह design जो है आपको पसंद आएगा इसमें आप steps होगेरा चेंज कर सकते हैं आपको तरह तरह के steps को option मिल जाएगा और अगर मैं दोनों की battery की बात करता ह हो तो battery दोनों में लगबग आपको सेम सी मिलने वाली है और फिर कुछी sensors आपको MI-Band 3i में कम मिलते हैं जैसे आपका हो गया हट्रेट sensors तो जिनकी वज़े से आपका battery कम consume होने वाला है आपके MI-Band 3i में तो थोड़ा better आप इसमें aspect कर सकते हैं आपने battery backup को लेकिन अगर मैं आपको वह vibrate करके बता देगा कि आपको चलना चाहिए, so vibrate करने लगए जिससे आपको यह समझ में आ जाएगा कि आपको hiller दूलना है या चलना है लेकिन अगर मैं आप बात करता हूं आपके MI-Band 3i के कुछ और plus features की, so वह यह है कि आपको इसमें कुछ और different sports mode देखने को म क्लिंग गयरा और फिर जिमिंग में गयरा इसमें आपको added feature एक आपको मिल जाता है और वही दूसरी तरफ अगर मैं आपके fast track reflex beat की बात करता हूं तो fast track reflex beat में भी आपको कुछ plus feature added features मिल जाते हैं जैसा हापको हो गया, kill sleek, नया design जो आपको fresh appeal देने वाला है थोड़ा premiumness आप heart rate को monitor करते रहेगा और उसको आप अपने app पे जाके check कर सकते हैं तो अगर मैं बात करूं कि आपको कौन सा दोनों में लेना चाहिए और दोनों में आप से लिए कौन सा better होगा तो अगर आप एक best value for money चाहते हैं ऐसा कोई band जो आपका वे लिए best value for money हो यानि आप ज्यादा पैसे नहीं खर्चवाना चाहते हैं आपको basic चीजे चाहिए आपको heart rate sensor नहीं चाहिए और मैं आपको बता दो कि दोनों ही band जो है आपके water resistance मिल जाते हैं और 580m तक का आपको इसमें मिल जाता है pressure जेलने की शम्दा यानि आप इसको तकरीबन आराम से swimming वगेरा के लिए जा सकते हैं rain वगेरा में आप इसको use कर सकते हैं आपको कोई problem नहीं होने वाली है अप दोस्तों अगर मैं बात करता हूं कि इनके pricing में आपको क्या क्या difference देखने को मिलता है तो एक ही pricing यहाँ आपको 2400 की आसपास मिल जाती है आप जाके check कर लेंगी क्योंकि pricing थोड़ा बहुत fluctuate होती रहती discounts की वज़े से वहीं आपको MI band 3i आपको 1299 रुपीज में मिलता है तक्रीबन 1300 की आसपास आपको देखने को मिल जाता है MI band 3i और अगर दोनों की charging की बात करता हूं तो charging आपको लगबग similar से मिलने वाली है क्योंकि दोनों में ही इस वार आपको देखने को मिले तो उसमें क्या था कि आपको निकालना पड़ता था उसके बाद आपको plug-in करना पड़ता था आपके charger में USB port में जहां से आपका charge होता था लेकिन इस बार आपको डारेक्ट charger प्रोबाइट कर दिया गया है तो दोस्तों बस आज के वीडियो पे नहीं आपको वीडियो पसं